सबसे पहले मैं अपने ब्रांच गया, वहाँ पर जब मैंने बात किया कि मेरा Bank Account क्यों Freeze किया गया तो उन्होंने कुछ भी क्लियर बताने से मना किया और वहाँ से मुझे खाली हाथ लौटना पड़ा। और सबसे ताजुब वाली बात यह है कि एक साथ मेरे दो के दोनों Bank Account freeze हो गए और दोनों ही बैंक का लगभग सेम आंसर है, कोई हेल्प नहीं। उनका कहना है कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी यानी कि साइबर सेल के द्वारा आपके अकाउंट को ब्लॉक किया गया है, उनकी तरफ से जब हमें मेल आएगा तभी हम इसको इनएक्टिव कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप डायरेक्ट जाके साइबर सेल से कॉन्टैक्ट कीजिए। अब मुझे मेरे मन में कन्फ्यूजन ये है कि मैं अगर साइबर सेल के पास जाता हूं तो क्या पता कहीं मेरे साथ कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए। Hello friends, this is Suraj Pandey. Friends, मैं हाजिर हूं आप लोगों के सामने एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और टेक्निकली टॉपिक लेकर के और एक जागरूकता भरा मैसेज लेकर के आप लोगों के पास, ताकि आप लोगों को आगे चल के काफ़ी ज़्यादा सहूलियत मिले। और दोस्तों, आप बिल्कुल भी पैनिक नहीं हो अगर आपके सामने कभी कोई ऐसा सिचुएशन आता है तो। फ्रेंड्स, मैं अपना इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा, मैं कोई लॉयर नहीं हूँ। हाँ, जो प्रॉब्लम आप लोग अभी फेस कर रहे हैं, जिसके लिए आप इस वीडियो पे आए हैं, ये प्रॉब्लम मैं ज़रूर फेस कर चुका हूँ। इसके लिए मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ कि इस टाइम मैं इसको कैसे फेस कर रहा हूँ, क्या मैंने अपने अकाउंट को Unfreeze करवा लिया है या नहीं, सारे सवालों के जवाब देंगे। और आपको साथ अगर ऐसा कुछ होता है तो आपको उस केस में क्या करना चाहिए। फ्रेंड्स, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, अगर आप लोगों का Bank Account चाहे किसी भी बैंक में हो, अगर आपके अकाउंट को Freeze किया जाता है बैंक के थ्रू या साइबर सेल के थ्रू, तो ऐसे केसेस में आप लोगों को क्या करना चाहिए। फ्रेंड्स, ऐसे केसेस में सबसे पहले आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। आपको अपने बैंक में कांटेक्ट करना है जो कि आपका नियरेस्ट ब्रांच होगा, वहाँ पर जाइए। उनके पास कंप्लीटली उनके पास ये कम्प्लीटली आप जानकारी होती है कि आपके Bank Account को क्यों Freeze किया गया है। और एक बात मैं बता दूं कि आपको बैंक में जाकर के किसी एम्प्लॉय से नहीं बल्कि डायरेक्ट मैनेजर से कांटेक्ट करना है, वही इसके बारे में आपको पूरी कंप्लीट डिटेल से बता पाएंगे। दोस्तों, Bank Account भी कई तरह से Freeze होते हैं। जैसे मान के चलिए कि ज़्यादा ट्रांजैक्शंस होने की वजह से बैंक को जब ऐसा शक होता है कि आपके अकाउंट से कोई अनऑथराइज ट्रांजैक्शन हो रहा है जो कि जिसमें आप इन्वॉल्व नहीं है, तब भी Freeze होता है। हालांकि ये नॉर्मल से बेसिक से होते हैं। केवाईसी कंप्लीट करने के बाद ये चीज़ जो है आपके अकाउंट को वापस से Unfreeze कर दिया जाता है। लेकिन दोस्तों, Bank Account सिर्फ बैंक के ही नहीं बल्कि साइबर सेल, पुलिस और इन्वेस्टिगेशन एजेंसियों के द्वारा भी ब्लॉक किए जाते हैं। जैसे मान के चलिए आप कोई बिजनेस कर रहे हैं या कोई सर्विस प्रोवाइडर हैं या कुछ भी हैं, आपके अकाउंट में अगर कोई अनऑथराइज ट्रांजैक्शन हो रहा है, चाहे वो करंट अकाउंट हो या फिर सेविंग अकाउंट हो, अगर इस टाइप का कोई अनऑथराइज ट्रांजैक्शन आ रहा है और उनको कंप्लेन जाती है तो वो बिना पूछे आपके अकाउंट को ब्लॉक कर देते हैं। सीआरपीसी सेक्शन 92 और कुछ ऐसी धाराओं के तहत उनको ये पावर मिली हुई है कि वो किसी भी Bank Account को ब्लॉक कर सकते हैं। तो ऐसे केसेस में आपको सबसे पहले अपने बैंक को कांटेक्ट करना है, उनसे पूरी प्रॉब्लम आपको बतानी है। मुझे उम्मीद है कि वो आपकी पूरी हेल्प नहीं करेंगे बल्कि कुछ इधर उधर घुमाने की कोशिश करेंगे या हो सकता है आधी अधूरी जानकारी दें। आपको उन्हें फोर्स करके या किसी भी तरीके से उनसे उस साइबर सेल का कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी या फिर पूरा डिटेल्स निकलवाना है, एक्नॉलेज नंबर या एफआईआर वगैरह नंबर, अगर ऐसा कुछ आपके ऊपर हुआ है तो। इसके बाद आप सामने वाली इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को कांटेक्ट कीजिए। कांटेक्ट करने के बाद आप उनको प्रॉब्लम बताइए।
अगर मान के चलिए कि कोई बहुत बड़ा कंप्लेन नहीं है तो वो आपको जिस ट्रांजैक्शंस की वजह से आपके ऊपर क्लेम आया है उसके बारे में वो डिटेल्स लेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर ऐसा कोई अनऑथराइज ट्रांजैक्शन आपके अकाउंट में हुआ है, कोई अचानक से पैसा आ गया है, तो आप उसके बारे में क्लियर बता दीजिए कि इस पैसे की मुझे जानकारी नहीं है, कहाँ से आया है, मैंने किसी से मांगा वगैरह नहीं है। तो ऐसे केस में क्या है कि इन्वेस्टिंग एजेंसियाँ वो पैसे को वापस ले लेंगी। गैस सबसे पहले तो मैं अपना ही एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं पेशे से एक यूट्यूबर हूँ और एक इंडिविजुअल इन्फ्लुएंसर हूँ, यानी कि मैं Website डेवलप करता हूँ और गूगल एड सर्विस भी प्रोवाइड करता हूँ। यानी बहुत सारे पर्सन ऐसे हैं जो इंडिविजुअल गूगल एड्स की मदद से अपना बिजनेस रन करते हैं। तो उनके बिजनेस को मैं जो एडवर्टाइजमेंट होती है जो गूगल एड पर वो रन करते हैं उसमें मैं काफ़ी सारा सपोर्ट करता हूँ, जैसे एडवर्टाइज़र वेरिफिकेशन, कीवर्ड्स ऑप्टिमाइजेशन और बहुत तरीके की चीज़ें मैं उसमें करता हूं ताकि उनका ऐड अच्छे से रन कर सके। और जिन लोगों को गूगल एड्स के बारे में नॉलेज नहीं है उनको सेटअप वगैरह करके देता हूं, जिसका मैं बहुत ही नॉर्मल सा चार्जेस लेता हूं। क्योंकि मैं एक इंडिविजुअल इन्फ्लुएंसर हूं, इसके लिए मैंने अभी तक एक किसी चीज़ को रजिस्टर नहीं कराया है। लेकिन मैंने अपनी कंपनी का एक नाम सोचा है वेब सॉल्यूशन वर्ल्ड, जिसके नाम से मैंने ऑनलाइन प्रोफाइल वगैरह बना ली है। लेकिन अभी तक क्योंकि मेरा कोई ऑफिस नहीं बना, इसकी वजह से कोई एग्रीमेंट वगैरह नहीं होने की वजह से मेरा जीएसटी रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है। हालांकि मैंने इसको लीगल करने के लिए अप्लाई कर दिया है। दोस्तों ये सारी चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अक्सर जो मुझे प्रॉब्लम हुई है वो इसी वजह से हुई है। फ्रेंड्स, कुछ दिन से मैं बहुत सारे क्लाइंट जो कि मुझे YouTube से मिल रहे थे तो उनके लिए मैं Website वगैरह और गूगल एड सर्विस वगैरह डेवलप करके या फिर प्रोवाइड करता था। तो ऐसे केसेस में क्या है कि मैं तो एक इंडिविजुअल इन्फ्लुएंसर हूँ, तो मैं गूगल पे, फ़ोन पे, डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र, सीडीएम वगैरह बहुत सारे तरीकों से अक्सर पेमेंट अपने सेविंग अकाउंट में लिया करता था। हालांकि सेविंग अकाउंट में एक लिमिट से ज़्यादा ट्रांजेक्शन इलीगल है, मतलब इलीगल क्या कोई क्राइम नहीं है, लेकिन बैंक जो है उसको अक्सर सस्पेंड करती रहती है। तो ऐसे केसेस में क्या है कि मैं ये ध्यान रखते हुए कि मेरे अकाउंट में ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं हो पाए, मैं उसको ट्रांजेक्शन करता था। लेकिन 17 मार्च को अचानक से मेरे Bank Account पर फ्रीज़ होने की स्ट्राइक लग गई, वो भी गुजरात साइबर पुलिस के द्वारा। अब इसके बाद लेकिन मुझे कोई सूचना या कोई नोटिफिकेशन या फिर कोई नोटिस वगैरह कुछ भी नहीं मिला, डायरेक्ट फ्रीज़ कर दिया गया। दूसरे दिन जब मैं कुछ ट्रांजैक्शंस कर रहा था तो मुझे पता चला कि मेरा अकाउंट फ्रीज़ हो गया है। जब मैं पैसा ट्रांजैक्शन नहीं कर पाया तो मैंने कस्टमर केयर को बात किया तो उन्होंने बताया कि आपका अकाउंट फ्रीज़ कर दिया गया है। क्योंकि मेरा अकाउंट मुंबई का था और मैं इस टाइम जो है अपने गाँव में हूँ, यूपी में, तो मैं क्या है कि यूपी से मुंबई इंस्टेंट जा नहीं सकता था। इसके लिए मैंने अपने नियरेस्ट ब्रांच में जाके पता किया आगरा में, तो वहाँ पर पता चला कि आपका अकाउंट लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के द्वारा ब्लॉक किया गया है अनऑथराइज ट्रांजैक्शन की वजह से। उसके रिगार्डिंग हम कोई हेल्प नहीं कर सकते, आपको अपने मेन ब्रांच जाना पड़ेगा। तो मैं मेन ब्रांच तो जा नहीं सकता था, तो मैंने Twitter पर अपने बैंक को लिखा कि ऐसा क्यों हुआ, तो उन्होंने बताया कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी ने आपके अकाउंट को ब्लॉक किया है। एक कॉन्टैक्ट नंबर और एक ईमेल आईडी उन्होंने मेरे साथ शेयर की। मैंने वहाँ पे बात किया तो साइबर पुलिस के अधिकारियों ने बताया कि आपके अकाउंट में डायरेक्ट फ्रॉड का पैसा आया, यानी कि जो विक्टिम है जिसके अकाउंट से पैसे डेबिट हुए हैं वो पैसे निकल के सीधे मेरे अकाउंट में आए हैं, जबकि मेरी किसी विक्टिम से कोई बात नहीं हुई। तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया, क्या सर आप मेरी विक्टिम से बात करवा सकते हैं? तो उन्होंने बात तो करवाने से मना किया, लेकिन उन्होंने ये बताया कि कितने अमाउंट का मतलब अक्सर प्रॉब्लम हुआ है। तो उन्होंने सेवनटीन थाउजेंड सत्तर हज़ार रुपये के फ्रॉड होने का जिक्र किया, जो कि लगभग निराधार है। मैंने अपने अकाउंट में चेक किया तो सत्तर हज़ार का तो ट्रांजेक्शन ही नहीं हुआ था महीने भर में। हालांकि मैंने उनकी बात एक्सेप्ट की और बोला कि अगर मान के चलिए किसी गलत व्यक्ति के द्वारा मेरे अकाउंट में पैसे आए हैं, ठीक है, मैंने तो किसी आदमी से मांगा नहीं, आप चाहें तो मेरे कॉल डिटेल्स रिकॉर्ड चेक कर लीजिए, लेकिन मैंने तो किसी से पैसे मांगे नहीं है। अगर हाँ ऐसा कुछ आया है तो आप मेरे Bank Account के रिकॉर्ड चेक कर लीजिए और मोबाइल के रिकॉर्ड चेक कर लीजिए और डायरेक्ट जो विक्टिम है उसका भी फ़ोन चेक कर लीजिए, क्या मेरी उससे बात हुई है। और अगर किसी ने गलती से मेरा नंबर शेयर किया है उसको, तो इसमें मेरी गलती नहीं हो सकती है। हाँ, अगर किसी का गलत तरीके से मेरे अकाउंट में पैसा आया तो मैं उसका पैसा रखूँगा नहीं, लौटा दूँगा, बस आप विक्टिम से कॉन्टैक्ट कर लीजिए। तो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने कहा कि उन्होंने विक्टिम को बुलवाया है, जैसे ही कुछ पता चलेगा तो वो मुझे आगे की बताएंगे। तो दोस्तों आगे के नेक्स्ट वीडियो में जब ये सब क्लियर हो जाएगा तो बताऊंगा। अब मैं आपको बताता हूं कि ऐसे केसेस में मैंने क्या-क्या स्टेप्स लिए और आपको आगे चल के क्या-क्या स्टेप लेने हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जब मुझे ये पता चला कि मेरा Bank Account freeze किया गया है तो मैंने कस्टमर केयर से बात किया। कस्टमर केयर ने अपने राइट्स में ना होने की बात कही कि वो अपने अकाउंट को फ्रीज़ नहीं कर सकते, डायरेक्ट ब्रांच जाना पड़ेगा। तो मैं भले ही अपने डायरेक्ट ब्रांच नहीं जा पाया, तो मैंने अपने नियरेस्ट में सेम बैंक का जो ब्रांच था वहाँ पर विजिट किया। वहाँ पर मुझे प्रॉब्लम पता चली, हालांकि वहाँ मेरी कोई हेल्प नहीं हुई है, मैं आपको ऑनेस्टली बताऊँगा, और शायद हो सकता है आप भी गए होंगे तो आपकी कोई हेल्प नहीं हुई होगी ऐसे केसेस में, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये कोई पुलिस केस है, तो उन्होंने कोई हेल्प नहीं किया। उन्होंने कहा जब तक उनकी तरफ से मेल नहीं आएगा वो कोई हेल्प नहीं कर सकते। अब इसके बाद सिंपल सा उन्होंने कहा कि उनकी तरफ से मेल आना चाहिए। अब मैं इसके बाद कोई मुझे रास्ता नहीं सूझ रहा था, मैंने उनसे उस एजेंसी का कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल भी मांगने की कोशिश की, उन्होंने नहीं दिया। तो मैं सिंपल सा Twitter पर गया और अपने बैंक को, जो कि मेरा A U finance small finance bank है, उसको मैंने टैग किया। टैग करने के बाद मैंने उनको नोटिस लिखा कि सर मेरा अकाउंट किसी वजह से ब्लॉक कर दिया गया है साहिब, मतलब, और बैंक वाले ऐसा कोई हेल्प नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ आप मुझे कुछ हेल्प कीजिए। तो उन्होंने तरफ से लगभग छः सात घंटे में रिप्लाई आया मुझे कि आपका अकाउंट जो है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के द्वारा ब्लॉक किया गया है, गुजरात साइबर पुलिस, उनका पूरा एड्रेस भी था, जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर था उसका नंबर और ईमेल आईडी भी दिया हुआ था। उन्होंने कहा कि आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, अगर उनकी तरफ से हमें मेल आता है या कोई नोटिस आता है तो हम आपके अकाउंट को तभी Unfreeze करेंगे, या फिर कोर्ट का ऑर्डर आता है। क्योंकि दोस्तों मेरे अकाउंट में इतना पैसा भी नहीं था कि मैं उसके लिए कोर्ट के चक्कर लगाता था। सिर्फ मात्र बीस हज़ार रुपये एक अकाउंट में था और दूसरे में सत्ताईस सौ रुपये और कुछ एफ डी वगैरह थी। उसके लिए मैंने कोर्ट जाना ठीक नहीं समझा, मैंने डायरेक्ट इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को ही कांटेक्ट किया। वो बहुत अच्छे आदमी थे और उन्होंने मेरी काफ़ी हेल्प भी की। लेकिन अभी ये काम पूरा नहीं हुआ है, क्योंकि जब तक इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं होती वो भी कुछ कर नहीं सकते हैं, तो मैं इसी के इंतज़ार में हूँ। तो आप लोगों को भी सेम स्टेप फॉलो करना है। अगर आपकी बैंक हेल्प नहीं करना है तो Twitter पर जाइए, वहाँ ट्वीट कीजिए और लिखिए उनको कि आपका अकाउंट जो है फ्रीज़ किया गया है, क्यों क्या, तो Twitter पर जो रिप्लाई आएगा वो आपको हॉनेस्टली रिप्लाई मिलेगा, यहाँ तक कि पूरी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और कॉन्टैक्ट डिटेल्स सब मिलेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको उनसे कांटेक्ट करना है, बातचीत करनी है। और अगर मान के चलिए कि जिस साइबर सेल ने आपके अकाउंट को ब्लॉक किया है वो आपके स्टेट से बाहर है, जैसे आप मुंबई में रह रहे हो आपका अकाउंट गुजरात में ब्लॉक हुआ है, या फिर आप मध्य प्रदेश में रह रहे हैं आपका अकाउंट असम साइबर सेल ने ब्लॉक किया है, तो आपको वहाँ तो आप जा नहीं सकते, तो आपको उनको फ़ोन के या ईमेल के जरिए कॉन्टैक्ट करना है। और अगर वो लोग बोलते हैं कि आप हमसे यहाँ करके मिलिए, तो आप वहाँ पर जाके मिल भी सकते हैं। और अगर आप ने कोई फ्रॉड किया है रियल में, या आपको ऐसा डर है कि आप पकड़े जा सकते हैं वहाँ जाने के बाद, आपको पुलिस पकड़ सकती है, तो आप खुद ना जा करके किसी दूसरे को भेज सकते हैं या फिर आप किसी लॉयर को हायर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए आप किसी बेस्ट लॉयर की एडवाइस भी ले सकते हैं। तो जो मेरे साथ हुआ फ्रेंड्स, मैंने आप लोगों के साथ बात शेयर की, आप लोगों को डिसाइड करना है कि कैसे करना है। लेकिन एक बात तो मैंने क्लियर कर ली कि अब मैं किसी भी पर्सन से अगर बिज़नेस करूंगा तो उससे रिटर्न में बिज़नेस करूंगा, रिटर्न में बिल दूंगा जब मेरा जीएसटी आ जाएगा तो। और मैं आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप कोई सर्विस प्रोवाइडर हैं तो सभी कस्टमर को लिखित में टैक्स वाला गवर्नमेंट टैक्स यानी जीएसटी बिल दीजिए, उनसे रिटर्न में पैसा लीजिए। अगर कोई गूगल पे फ़ोन पे भी करता है तो लीजिए, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन बिल ज़रूर दीजिए उनको, ताकि वो आगे चल के क्लेम नहीं करने पाए, नहीं तो आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपका अकाउंट महीने दो महीने के लिए फ्रीज़ हो गया तो भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो ही जाएगी। सो फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। और इस वीडियो में कोई भी मिथ नहीं है, कोई भी झूठ नहीं बोला है मैंने, ना ही डराने वाली बात की है और ना ही बहुत मीठी मीठी बात करके आपको गुमराह किया। जो मेरे ऊपर बीता मैंने हॉनेस्टली आपको बताया है। फ्रेंड्स, अब आप लोगों को डिसाइड करना है आप कैसे इसको मैनेज करेंगे। और I hope कि अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम हो रही है तो वो जल्दी ही सॉल्व हो। Thank you.